नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों, Uttarakhand pariksha vani mcq series का आज हम यहाँ पे ला रखे हैं पांचवा पार्ट। चार पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं, जिन्होंने वो पार्ट नहीं देखे वो जाके प्लेलिस्ट में उनको भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, भागीरथी नदी निकलती है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं, गोमुख से, गंगोत्री से, तपोवन से या विष्णु प्रयाग से। तो भागीरथी नदी निकलती है उत्तरकाशी में स्थित गंगोत्री हिमनद के गोमुख से निकलती है दोस्तों भागीरथी नदी। तो 1 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गोमुख से निकलती है भागीरथी नदी। और देखो भागीरथी का और अलकनंदा का संगम कहाँ पे होता है? तो देवप्रयाग में होता है भागीरथी और अलकनंदा का संगम। और उद्गम स्थल या गोमुख से और देवप्रयाग तक भागीरथी की लंबाई कितनी है? 205 किलोमीटर है भागीरथी की लंबाई, ठीक है। अब इसकी सहायक नदियों की बात करें तो जो भागीरथी है उसकी सहायक नदी एक तो हो गया भिलंगना। भिलंगना का उद्गम कहाँ से होता है? खतलिंग ग्लेशियर से होता है। और भागीरथी से संगम इसका होता है गणेश प्रयाग में, ठीक है। और भी इसकी सहायक नदी है, एक रुद्रगंगा हो गया, जाड़ गंगा या जानवी गंगा हो गया, असीम गंगा, केदार गंगा, सिया गंगा, ये सभी किसकी सहायक नदियां हैं? ये हैं भागीरथी की सहायक नदियां। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्न में से कौन नदी हिमनद से नहीं निकलती है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो 2 का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी, कोसी नदी कहाँ से नहीं निकलती? हिमनद से नहीं निकलती है। देखो जो ये यमुना है, यमुना नदी कहाँ से निकलती है? ये निकलती है बंदरपूंछ ग्लेशियर से, जो कहाँ स्थित है? कहाँ? उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है। अलकनंदा निकलती है सतोपंथ हिमनद से, जो चमोली में स्थित है। मंदाकिनी निकलती है मंदाकिनी चौराबाड़ी ग्लेशियर से, जो रुद्रप्रयाग में स्थित है। जबकि जो कोसी नदी है ये किसी भी हिमनद से नहीं निकलकर ये कोसानी बागेश्वर से निकलती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह यानी कि मुख्य नदी से संबंधित है? तो 3 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, मंदाकिनी किससे संबंधित है? अलकनंदा से, क्योंकि अलकनंदा की सहायक नदी कौन है? मंदाकिनी है, ठीक है। जो अलकनंदा है उसका उद्गम कहाँ से होता है? तो सतोपंथ हिमनद चमोली से होता है। और उद्गम क्षेत्र से और देवप्रयाग तक जो अलकनंदा की लंबाई है वो है 195 किलोमीटर। और देवप्रयाग में ये किससे मिलती है? तो भागीरथी से मिलती है। क्वेश्चन, अलकनंदा की सहायक नदियों की बात करें तो इसकी एक सहायक नदी है सरस्वती नदी हो गया, ऋषि गंगा हो गया, लक्ष्मण गंगा, पश्चिमी धौली गंगा, बालखिल्य, नंदाकिनी, पिंडर, ये सभी किसकी सहायक नदी है? अलकनंदा की सहायक नदियां हैं। देखो, और जो ये मंदाकिनी है ये अलकनंदा की मात्र एक ऐसी सहायक नदी है जो अलकनंदा में दाईं ओर से बहती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं कि मंदाकिनी नदी एकमात्र अलकनंदा की ऐसी नदी है या ऐसी सहायक नदी है जो दाईं ओर से अलकनंदा में बहती है। क्वेश्चन नंबर 4 है, हेमकुंड झील घिरी हुई है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो 4 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। ठीक है, 7 शिखरों से घिरी हुई है हेमकुंड झील। और हेमकुंड झील या इसको क्या कहते हैं, लोकपाल झील के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ स्थित है? ये है चमोली में स्थित है हेमकुंड झील। क्वेश्चन नंबर 5 है, उत्तराखंड की निम्न झीलों में कौन 9 कोनों वाला है? तो यहाँ पे ऑप्शन है केदारनाथ ताल, बी है नैनीताल, सी है नौकुचिया ताल और डी है सतोपंथ ताल। तो 5 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, नौकुचिया ताल, जिसके कितने कोने हैं? 9 कोने हैं। नाम से ही लग रहा है नौकुचिया ताल के हैं 9 कोने। और ये कहाँ स्थित है? तो ये है आपके नैनीताल में स्थित। और जो ये नौकुचिया ताल है ये कुमाऊं की सबसे गहरी ताल भी है, तो इसको भी आप नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है, टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर है? भागीरथी और भिलंगना के संगम में है टिहरी बांध। तो 6 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 है, जाह्नवी नदी किस मुख्य नदी से संबंधित है? तो ऊपर बताया ये किससे संबंधित है, ये है भागीरथी से, क्योंकि जाह्नवी नदी भागीरथी की सहायक नदी है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो थांगला दर्रा उत्तरकाशी से होता है जाह्नवी नदी का या जाड़ गंगा का उद्गम, और भागीरथी से संगम में होता है इसका भैरव घाटी में। क्वेश्चन नंबर 8 है, काली और गोरी नदियों का संगम होता है। तो जो ये क्वेश्चन है ये 2016 के पुलिस कांस्टेबल में भी ये आ चुका है। तो 8 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जौलजीबी नामक स्थान में होता है काली और गोरी नदियों का संगम। देखो जो ये काली नदी है इसका उद्गम होता है काला पानी व्यास आश्रम। कहाँ है ये? तो ये है पिथौरागढ़ में स्थित लिपुलेख दर्रे के निकट है काला पानी व्यास आश्रम, और वहीं से होता है काली नदी का उद्गम। ठीक है, जो ये गोरी नदी है इसका उद्गम होता है मिलम ग्लेशियर से, और संगम कहाँ पे होता है? तो जौलजीबी में होता है इसका काली नदी से संगम। जो काली नदी है इसकी जो सहायक नदियां हैं, एक कुंठी यांगटी हो गया, पूर्वी धौली गंगा हो गया, गोरी गंगा हो गया, सरयू नदी और लदिया गंगा। ये लदिया नदी ये किसकी सहायक नदियां हैं? तो काली नदी की ये सभी सहायक नदियां हैं। और जो सरयू नदी है ये काली नदी की तो सहायक नदी है, लेकिन सरयू नदी के भी 3 सहायक नदियां हैं। एक है गोमती, दूसरा है पनार नदी और तीसरी है पूर्वी रामगंगा। ये किसकी सहायक नदियां हैं? सरयू नदी की।
क्वेश्चन नंबर 9 है, नल दमयंती ताल किस जनपद में स्थित है? तो ऑप्शन ए नैनीताल, बी है अल्मोड़ा, सी है पौड़ी और डी है उत्तरकाशी। तो 9 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, नैनीताल में स्थित है नल दमयंती ताल। ठीक है, और जो ये ताल है इसके कितने कोने हैं? इस ताल के भी 5 कोने हैं और पौराणिक कथाओं के अनुसार राजा नल और उनकी पत्नी ने यहाँ पे वास किया था। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 है, कौन नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहती है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो मंदाकिनी है वो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहती है। और मंदाकिनी किसकी सहायक नदी है? तो ये है अलकनंदा की सहायक नदी। क्वेश्चन नंबर 11 है, कुमाऊं क्षेत्र की सबसे पवित्र नदी है। दोस्तों इससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जो ये pariksha vani सीरीज चल रही है ये बिल्कुल pariksha vani बुक के चैप्टर के अकॉर्डिंग ही चल रही है। और आज यहाँ पे ला रखे हैं हम फिफ्थ चैप्टर जो है उत्तराखंड नदी तंत्र, झीलें, ग्लेशियर, कुंडवा प्रपात। और इससे पहले के जो फोर्थ चैप्टर है उनकी भी यहाँ पे फोर्थ वीडियो आ चुकी है, आप उनको भी देख सकते हैं। तो 11 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सरयू नदी कुमाऊं क्षेत्र की सबसे पवित्र नदी है। और जो ये सरयू नदी है ये किसकी सहायक नदी है? तो ये काली नदी की सहायक नदी है सरयू नदी। इसका उद्गम होता है दोस्तों बागेश्वर के सरमूल नामक स्थान से होता है सरयू नदी का उद्गम, और काली नदी से संगम होता है इसका पंचकेश्वर में। ठीक है, ये सरयू नदी सबसे पवित्र नदी भी है और इसके साथ साथ यह काली नदी को सबसे अधिक जलराशि देने वाली सहायक नदी भी है काली नदी की। और उत्तराखंड की सबसे बड़ी नदी वो है काली या शारदा नदी, और सबसे अपवित्र नदी भी कौन है? वो भी काली या शारदा नदी है। क्वेश्चन नंबर 12 है, निम्न में से कौन सी यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो देखो टोंस भी यमुना की सहायक नदी है, गिरी भी सहायक नदी है यमुना की, और आसा नदी भी यमुना की सहायक नदी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो सोंग नदी है ये यमुना की सहायक नदी नहीं है बल्कि ये गंगा की सहायक नदी है। यमुना की और भी सहायक नदियां हैं जैसे ऋषि गंगा हो गया, हनुमान गंगा हो गया, कमलगाड़ हो गई, टोंस नदी भी यमुना की सहायक नदी है। और टोंस नदी की भी दो सहायक नदियां हैं, एक रूपिन और एक सुपिन नदी। और यमुना की एक आसन नदी भी और ये गिरी गंगा भी यमुना की सहायक नदियां हैं।
क्वेश्चन नंबर 13 है, किस स्थान से भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? तो 13 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, देवप्रयाग से जाना जाता है भागीरथी को गंगा के नाम से। देखो भागीरथी जो देवप्रयाग है वहाँ पे किसका संगम होता है? तो भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है देवप्रयाग में। भागीरथी कहाँ से निकलती है? तो गोमुख से, और अलकनंदा निकलती है सतोपंथ हिमनद से। और देवप्रयाग से आगे भागीरथी और अलकनंदा को किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा के नाम से जाना जाता है। और देवप्रयाग में भागीरथी को सास और अलकनंदा को बहू के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 14 है, किस जिले में प्राकृतिक झीलों की संख्या सर्वाधिक है?
14 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, चमोली जिले में सबसे ज़्यादा प्राकृतिक झीलों की संख्या है। क्वेश्चन नंबर 15 है, कौन ताल उत्तराखंड के रहस्य ताल के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, रूपकुंड को जाना जाता है उत्तराखंड के रहस्य ताल के नाम से। रूपकुंड कहाँ है? तो ये चमोली में स्थित है और इसी ताल को कंकाली ताल या रहस्यमयी ताल के नाम से जाना जाता है। तो कंकाली ताल के नाम से इसे क्यों जाना जाता है? क्योंकि इस ताल में आज भी राजा यश धवल और रानी बलपा तथा उनके सैनिकों के क्या प्राप्त होते हैं? कंकाल प्राप्त होते हैं, इसलिए इस ताल को क्या कहा जाता है? कंकाल ताल या रहस्यमयी ताल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 16 है, राज्य का सबसे लंबा हिमनद है। तो ऑप्शन ए है पिंडारी, बी है चौराबाड़ी, सी है यमुनोत्री और डी है गंगोत्री। तो 16 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी है, गंगोत्री है राज्य का सबसे बड़ा या सबसे लंबा हिमनद। गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो उत्तरकाशी, और गंगोत्री हिमनद के गोमुख से ही निकलती है भागीरथी नदी। क्वेश्चन नंबर 17 है, गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा एवं गहरा ताल है। तो सहस्त्र ताल है गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा एवं गहरा ताल। तो 17 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। और कहाँ स्थित है? ये है टिहरी जिले में स्थित है सहस्त्र ताल। टिहरी जिले में और भी ताल जैसे यमताल हो गया, बासुकी ताल हो गया, अप्सरा ताल, ये सब कहाँ स्थित है? टिहरी जिले में। क्वेश्चन नंबर 18 है, खतलिंग ग्लेशियर स्थित है। तो 18 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन यहाँ पे बी इसका सही हो जाएगा, टिहरी। और यहाँ पे अगर रुद्रप्रयाग भी होता तो टिहरी और रुद्रप्रयाग में स्थित है खतलिंग ग्लेशियर। क्वेश्चन नंबर 19 है, हेमकुंड या लोकपाल झील के किनारे सिखों के कौन से गुरु ने तपस्या की थी? तो हेमकुंड या लोकपाल झील के किनारे सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने तपस्या की थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुरु गोविंद सिंह ने की थी यहाँ पे तपस्या। और ये सिखों के कौन से गुरु थे? तो 10वें गुरु थे। देखो जो ये हेमकुंड या लोकपाल झील है, यहाँ आज भी एक प्रसिद्ध गुरुद्वारा है और लक्ष्मण जी का प्राचीन मंदिर भी यहीं पे स्थित है। और जो ये हेमकुंड या लोकपाल झील है यही घिरी है 7 पर्वतों से। क्वेश्चन नंबर 20 है, नचकेता ताल किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, उत्तरकाशी में स्थित है नचकेता ताल। और नचकेता ताल इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे नचकेता और यमराज का यहाँ पे संवाद हुआ था। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्न स्थानों में से किस स्थान पर गर्म जल स्रोत स्थित नहीं है? तो 21 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, गंगोत्री में नहीं है। क्योंकि देखो जो बद्रीनाथ है कहाँ स्थित है? चमोली में। और यहाँ पे क्या है? तप्त कुंड है, सूर्य कुंड है, ये सभी कौन से कुंड है? गर्म कुंड है। दूसरा यहाँ पे यमुनोत्री, ये कहाँ स्थित है? तो उत्तरकाशी में स्थित है। और यहाँ पे सूर्य कुंड है जो कि एक गर्म कुंड है। नेक्स्ट यहाँ पे गौरीकुंड, ये कहाँ स्थित है? रुद्रप्रयाग में। और यहाँ अग्निकुंड है जो कि एक गर्म कुंड है। जबकि जो गंगोत्री है यहाँ पे सभी ठंडे कुंड है, जैसे ब्रह्म कुंड हो गया, विष्णु कुंड हो गया, सूर्य कुंड, ये तीनों कुंड कैसे हैं? ठंडे कुंड है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर वो ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि जो भागीरथी है ये गौमुख से निकलती है, भिलंगना निकलती है खतलिंग ग्लेशियर से और मंदाकिनी निकलती है चौराबाड़ी ताल से। जबकि जो पश्चिमी रामगंगा ये कालागढ़ से न निकलकर ये दूधातोली श्रेणी से निकलती है, जो पौड़ी, चमोली और अल्मोड़ा तक फैली हुई है। जो पश्चिमी रामगंगा है ये सहायक नदी है किसकी? गंगा नदी की, और राज्य से बाहर निकलती है ये कालागढ़ नामक स्थान से, जो कि पौड़ी में स्थित है। ठीक है, जो पश्चिमी रामगंगा है ये कालागढ़ नामक स्थान से निकलती है राज्य से बाहर, और गंगा नदी से इसका संगम होता है यूपी कन्नौज में, इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, हार्डी प्रपात निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो 23 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, देहरादून के मसूरी में स्थित है हार्डी जलप्रपात। और देहरादून में और भी जलप्रपात हैं, देख सहस्त्रधारा हो गया, टाइगर हो गया, शिखर हो गया और भट्टा जलप्रपात, ये कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 24 है, शुद्ध रूप से कुमाऊं मंडल का सबसे बड़ा हिमनद है। तो 24 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, मिलम जो मिलम ग्लेशियर है, मिलम हिमनद है, वो कुमाऊं मंडल का सबसे बड़ा हिमनद है। और ये कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ के मुनस्यारी तहसील में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर 25 है, 6 कोनों वाला डोडीताल किस जिले में स्थित है? 25 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, उत्तरकाशी में स्थित है 6 कोनों वाला डोडीताल। ठीक है, और यहीं से असीम गंगा यानी कि भागीरथी की जो सहायक नदी है असीम गंगा, उसका उद्गम भी इसी ताल से होता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, अलकनंदा नदी का उद्गम स्थल है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। मैंने ऊपर भी बता दिया है कि अलकनंदा का कहाँ से उद्गम होता है, सतोपंथ हिमनद जो कि चमोली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 27 है, बागेश्वर किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो 27 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, सरयू और गोमती नदी के संगम पर बसा है बागेश्वर। सरयू नदी का उद्गम होता है बागेश्वर के सरमुल से और गोमती नदी का उद्गम होता है डेवरा श्रेणी बागेश्वर से। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्न में से कौन नदी सरयू नदी की सहायक नदी नहीं है? 28 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो लदिया नदी है ये सरयू नदी की सहायक नदी नहीं है, क्योंकि गोमती भी है, पनार भी है और पूर्वी रामगंगा, ये तीनों किसकी सहायक नदियां हैं? ये सरयू नदी की सहायक नदी है। और सरयू नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये काली नदी की सहायक नदी है। ठीक है, जो लदिया नदी है यह उत्तराखंड की क्या है, सबसे अंतिम नदी भी है और इसका उद्गम होता है गजार से और संगम होता है इसका चूका, क्योंकि जो ये लदिया नदी है ये किसकी सहायक नदी है? तो ये भी काली नदी की सहायक नदी है।
क्वेश्चन नंबर 29 है, खतलिंग हिमनद उद्गम स्थान है। तो 29 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, खतलिंग नदी से किसका उद्गम होता है? तो भिलंगना नदी का उद्गम होता है खतलिंग हिमनद से। ठीक है, और भिलंगना नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये भागीरथी की सहायक नदी है। और भागीरथी से भिलंगना नदी कहाँ पे मिलती है? तो गणेश प्रयाग में भिलंगना और भागीरथी का संगम होता है। क्वेश्चन नंबर 30 है, कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो बागेश्वर में स्थित है कफनी ग्लेशियर। तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 31 है, किस ताल में गांधी जी की अस्थियां विसर्जित की गई थी? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सरवदी ताल, बेनीताल, हेमकुंड या रूपकुंड। तो 31 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सरवदी ताल में क्या गांधी जी की अस्थियां विसर्जित की गई थी। और कहाँ स्थित है ये ताल? तो ये है आपके रुद्रप्रयाग में स्थित है। और 1900 कब की गई? देखो 1948 में महात्मा गांधी की अस्थियां यहाँ विसर्जित की गई थी, इसीलिए इस ताल को, सरवदी ताल को गांधी सरोवर ताल भी कहते हैं और इसी ताल को चौराबाड़ी ताल भी कहते हैं। जो ये बेनीताल ये कहाँ स्थित है? ये चमोली में है। हेमकुंड भी चमोली और रूपकुंड, ये तीनों ताल कहाँ स्थित है? तो ये है आपके चमोली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 32 है, किस ताल को कंकाली ताल कहा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है हेमकुंड ताल, बी है होमकुंड ताल, सी है सप्तकुंड ताल और डी है रूपकुंड ताल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, रूपकुंड ताल को कहा जाता है कंकाली ताल या इसे रहस्यमयी ताल के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 33 है, उत्तराखंड की निम्न झीलों में से कौन सी एक त्रिभुजाकार है? तो 33 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी सतोपंथ ताल है त्रिभुजाकार। और यह कहाँ स्थित है? तो चमोली में स्थित है सतोपंथ ताल और इसी ताल से होता है अलकनंदा का उद्गम। ठीक है, इस ताल को त्रिभुजाकार ताल क्यों कहते हैं? क्योंकि इस ताल के तीन कोण हैं और माना जाता है कि इसी ताल में ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने यहाँ पे तपस्या की थी। क्वेश्चन नंबर 34 है, निम्न में कौन कुंड चमोली जिले में स्थित नहीं है? तो 34 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, क्योंकि ऋषिकुंड भी चमोली में स्थित है, हेमकुंड भी चमोली में स्थित है, होमकुंड भी चमोली में स्थित है, जबकि जो ये पार्वती कुंड है ये कहाँ स्थित है? तो ये है आपके पिथौरागढ़ में स्थित। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 है, सरस्वती व अलकनंदा के मिलन स्थल पर कौन सा प्रयाग है? तो 35 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, केशव प्रयाग में होता है सरस्वती व अलकनंदा का संगम या मिलन। देखो देवप्रयाग है, देवप्रयाग में होता है भागीरथी और अलकनंदा का संगम, रुद्रप्रयाग में होता है मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम, कर्णप्रयाग में होता है पिंडारी और अलकनंदा का संगम, और नंदप्रयाग में होता है नंदाकिनी और अलकनंदा का संगम, और विष्णु प्रयाग में होता है पश्चिमी धौली गंगा और अलकनंदा का संगम। ये भी आप नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 है, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से संगम होता है। तो 36 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी मंदाकिनी। मंदाकिनी का कहाँ पे होता है? रुद्रप्रयाग में होता है अलकनंदा से संगम। क्वेश्चन नंबर 37 है, पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है। तो 37 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, काली नदी किसकी सहायक नदी है? पूर्वी धौली गंगा का। क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? तो 38 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी यहाँ पे गलत हो जाएगा, क्योंकि डोंडी ताल कहाँ है? उत्तरकाशी में है, बेनीताल चमोली में है, बासुकी ताल रुद्रप्रयाग में है, जबकि जो देवरिया ताल है ये कहाँ स्थित है? ये रुद्रप्रयाग के उखीमठ में स्थित है। और जो ये वासुकी ताल है ये रुद्रप्रयाग और टिहरी में स्थित है वासुकी ताल। और जो ये बासुकी ताल है इस ताल का पानी कैसा होता है? लाल रंग का होता है, क्योंकि बासुकी नाग के कारण। और यह ताल नीले रंग के कमल के लिए भी ये बासुकी ताल प्रसिद्ध है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, पंचकेश्वर बांध किस नदी के ऊपर प्रस्तावित है? 39 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, काली नदी के ऊपर है पंचकेश्वर बांध। क्वेश्चन नंबर 40 है, उत्तराखंड की सर्वाधिक लंबाई वाली नदी कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, काली नदी उत्तराखंड की सर्वाधिक लंबाई वाली नदी है। और उत्तराखंड की सबसे क्या है ये अपवित्र नदी भी कौन है? काली नदी है। क्वेश्चन नंबर 41 है, किस ताल को गांधी सरोवर ताल कहते हैं? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चौराबाड़ी ताल। यहाँ पे यहाँ पे है चौराबाड़ी ताल, थोड़ा मिस्टेक हो गया। चौराबाड़ी ताल को कहते हैं गांधी सरोवर ताल। और ये कहाँ स्थित है? तो ये आपके रुद्रप्रयाग में स्थित। क्वेश्चन नंबर 42 है, किस ताल को भाई बहन ताल भी कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, महासर ताल को भाई बहन ताल के नाम से जाना जाता है। और ये कहाँ स्थित है? तो ये टिहरी गढ़वाल में स्थित है महासर ताल। और जो ये ताल है ये दो कटोरे नुमा ताल से निर्मित हुआ है महासर ताल। क्वेश्चन नंबर 43 है, पिंडर नदी का उद्गम है। तो यहाँ पे ऑप्शन है बद्रीनाथ, बी है केदारनाथ, सी है पिंडारी ग्लेशियर और डी है मिलम ग्लेशियर। तो इसका जो राइट आंसर है 43 का वो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। पिंडारी ग्लेशियर से होता है पिंडर नदी का उद्गम। और पिंडर नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये है अलकनंदा की सहायक नदी है पिंडर नदी। और यहाँ पे इसका उद्गम होता है बागेश्वर के पिंडारी ग्लेशियर से। क्वेश्चन नंबर 44 है, किस ताल को उत्तराखंड की उबलती ताल कहा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है सात ताल को, बी है नैनीताल, सी है बया ताल और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 44 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पांचकंठी या बया ताल को कहते हैं उत्तराखंड की उबलती हुई ताल। और ये कहाँ स्थित है? यह है उत्तर काशी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 45 है, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है। तो 45 का जो राइट आंसर वो है ऑप्शन ए, नौकुचिया ताल है उत्तराखंड का सबसे गहरा ताल है, सबसे गहरी झील। और इसी ताल के कितने कोने हैं? 9 कोने हैं। और ये कहाँ स्थित है? ये कुमाऊं के नैनीताल में स्थित है नौकुचिया ताल।
क्वेश्चन नंबर 46 है, अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। 46 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे रुद्रप्रयाग। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 46 का। 47 है, गंगा राष्ट्रीय नदी घोषित की गई। ऑप्शन ए है 2001, ऑप्शन बी है 2005, ऑप्शन सी है 2008 और ऑप्शन डी है 2009। तो गंगा नदी जो है राष्ट्रीय नदी कब घोषित की गई? तो ये की गई थी 4 नवंबर 2008 को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2008 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है, सही युग्म का चयन कीजिए। यहाँ पे ग्लेशियर दे रखे हैं और कौन सा ग्लेशियर किस स्थान में स्थित है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन गंगोत्री ग्लेशियर कहाँ है? तो ये उत्तरकाशी में है, मिलम ग्लेशियर है पिथौरागढ़ में और सतोपंथ ग्लेशियर है चमोली में। इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है, भागीरथी और अलकनंदा नदियों को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है माता पुत्री, बी है माता बहन, सी है बहन बहन और डी है सास बहू। तो 49 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सास बहू के नाम से जाना जाता है भागीरथी और अलकनंदा को। भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है देवप्रयाग में और देवप्रयाग के आगे इनको जाना जाता है गंगा नदी के नाम से। भागीरथी को कहते हैं सास और अलकनंदा को कहते हैं बहू। और आज का लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 50, श्यामला ताल कहाँ स्थित है? ऑप्शन है नैनीताल, बी है उत्तरकाशी, सी है चंपावत और डी है टिहरी। तो 50 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, चंपावत में स्थित है श्यामला ताल। और इसी ताल के किनारे स्वामी विवेकानंद जी का आश्रम भी है, कहाँ? चंपावत में है। और झिलमिल ताल भी चंपावत में स्थित है। तो दोस्तों आज था ये pariksha vani सीरीज का ये पांचवा पार्ट था। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आती है। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर यूट्यूब में नए आए हो तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।